मैं चेंचल और टोड़े विए डिसकस केंडल स्टिक चार्ट्स आज से मैं एक नई सिरीज शुरू कर रही हूँ जहाँ पर आपको केंडल स्टिक्स और हम कह सकते केंडल के बारे में बताऊंगी कौन-कौन से पैटरन होते हैं केंडल हमारे कितने टाइब के होते हैं यह शेयर मार्केट का है स्ट्रोग मार्केट का एक बहुत बड़े कॉंसेप्स है जिनका बेसिक लियर होना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है इसलिए मैं start candlestick pattern से कर रही हूँ, candlestick chart से कर रही हूँ उसके बाद candles कैसे कैसे pattern form करते हैं वो भी सीखेंगे और धीरे धीरे इसी तरह हम नई चीजों को सीखते जाएंगे and it's totally free for you all I hope आप लोगों को पसंद आए, अगर पसंद आए प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करके जाना मेरे चैनल को इसी बात से चलो हम start करते हैं अपनी पहली वीडियो को candlestick chart, candlestick patterns कह रह सकते हैं, candlestick chart कह सकते हैं candlestick सबसे पहले समझना होगा, candlestick क्या होती है, हमारी candle, candle आप लोगों ने देखी होगी, मतलब मोंबत्ती जो हम कहते हैं ठीक है, वो उसका और candlestick का क्या similarities है, वो बताएंगे लेकिन उससे पहले हम जान लेते, candlestick charts क्या होती है identify potential price movement, based on history history, मतलब history के बिहाफ पे future में क्या होने वाला है, यह देखना, that is called candlestick chart मतलब हम यह देखते हैं, कि candlestick chart में, अब मैं कोई चीज बनाओ, इस तरीके से ठीक है, यह हमने clients रोकी है, it's just a rough chart जो मैं आपको बता रही हूँ यह एक बार उपर जाता है, फिर इस level को touch करके फिर नीचे आ जाता है, same, इस level को touch करके फिर नीचे आ गया, तो यह क्या है, यह एक chart है, यह एक pattern है, जिसमें पता चलता है, कि यह एक बहुत important point है, जहाँ पर touch करने के बाद, share तूटे ही तूटेगा, यह नीचे जाए ही जा तो यह किस से पता चलता है, हमें candle stick चार्ट से पता चलता है, पैटरन से पता चलता है, कि किस type का pattern फोम कर रहे है, किस type की candle बन रही है, ठीक है, यहाँ पर हमेशे एक बात बोली जाते है, कि history repeat itself, यहाँ पर क्या हुआ, जब हमने एक बार देखा, दो बार देखा, तीन बार देखा, चोथी बार देखा, अब हमें यह होगा कि हाँ, इस point को touch किये, तो पाच वी बार maximum chances यह हैं, कि यह उपर की side जाएगा, कई बार क्या होते है, यह नीचे की side भी break हो जाता है, और यह level यहाँ से ना हो कि उपर की side भी, उसको हम breakout कहते हैं, breakdown और breakout, जो हम furtherly बाद में स करीज सकते, यह सब हमें कैसे पता चलते है, candle stick charts, charts के थूपता चलता है, candle के थूपता चलता है, यहाँ पर एक point आता है, open, close, high और low, open market कितने पर open हुआ है, close, market का या उस particular share का closing price के है, कितना उसने high बनाए, कितना उसने low बनाए, यह चीज़ मैं आपको live दिखाते हूँ, live चलो, यहाँ पर मैंने लिया है, sorry for that, देखो guys, यहाँ पर आपको दो color की candle दिख लिए, एक आपकी green candle है, एक आपकी red candle है, green candle, green का मतलब हरी जंडी, जो हम normally language में use करते हैं, red मतलब की लाल, red मतलब की हाँ, कुछ ना कुछ तो गडबड होने वाली है, मतलब यहाँ पर रुख जाओ, यह अच्छा symbol नहीं है, तो technical term में अब हम बात करें, तो इसको बोलते हैं हम bullish candle, इसको बोलते हैं हम bearish candle, मतलब bullish यानि bull, मतलब एक अच्छा positive sign, bearish यानि एक negative sign, नीचे के side जा रहे हैं, चलो, पहले हम bullish candle को थोड़ा सा read out करते हैं, bullish candle क्या होत चिक है, यह इस में three parts होते है, सबसे पहले मैं बताती हूँ, open क्या है, high क्या है, low क्या है, open यह सबसे पहले, सबसे से उपर जो है, यह होते है, high, चिक है, वहीं पर अगर हम, यह जो level है यह है high और यह जो level है यह है low अगर candle green है यह बात बहुत important है अगर आपकी candle green है इसका मतलब कि यह जो है point यह आपका opening है और यह जो point है यह आपका closing है यह बात आप हमेशा ध्यान रखोगे opening और closing में ठीक है next अगर candle green है तो लेकिन अगर candle red है red है मतलब की negative candle है तो हमारा उपर open हुआ है यह हमारा opening हो जाएगा यह हमारा closing हो जाएगा high low same रहेगा यह high है यह हमारा low है I hope आपको यह दो बाते समझ आ गई होंगी अगर green candle है तो नीचे open हुई है अगर red candle है तो उपर open हुई है simple अब यहाँ पर दो time आती है shadow and body जितना color area है उसको हम बोलते है body जितना भी area color है वो है body मतलब इसकी body क्या है अगर हम red candle की body बोले यह red candle की body है चीक है green candle की body कौन सी है यह green candle की body है इसमें green candle की body क्या है यह green candle की body है इसमें red candle की body कितनी है इसमें red candle की body इतनी है यह वाले red candle की body है चीक है अब यह जो है जो color नहीं है बहुत हलकी हलकी lines है जैसे यहाँ पर यह वाली लाइन है यह क्या है यह है यह है shadow उपर की side है तो upper shadow नीचे की side है तो lower shadow shadow यानि परड़ चाई उपर की side that means upper shadow नीचे की side means lower shadow यह terms है जो आपको पता होनी चाहिए क्योंकि आगे जितने भी आप charts read करेंगे उनमें यह terms बहुत important part play करेंगे I hope आप लोगों क्लियर हो गया होगा अगर क्लियर हो है तो like, share और subscribe करना मत भूलेगा Thank you